नमस्ते दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Raj Studio Techs में। आज मैं आपको बताऊंगा एमआई का स्मार्ट रिमोट जिसको टीवी में पेयरिंग कैसे किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज हम बताएंगे आपको एमआई के टीवी के रिमोट के बारे में, जिसको पेयरिंग आसानी से कैसे करते हैं। तो देखिए, आप देख सकते हैं इस टाइप का ये रिमोट आता है और मैं आज बताऊंगा आपको इसको पेयरिंग करने का तरीका। तो चलिए दोस्तों, समझते हैं आज एमआई का रिमोट पेयरिंग कैसे किया जाता है। तो आज हम इसको ओपन करके देख लेते हैं एक बार। तो देखिए, ये इस टाइप का बहुत ही कमाल का और एकदम स्लिम स्मार्ट रिमोट जो कि M I L E D T V का अभी नया विथ वॉइस वाला रिमोट आया है। तो इसको पेयरिंग कैसे करते हैं, तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू एक बार फिर से। तो दोस्तों, अगर आपका एमआई का टीवी का रिमोट अगर ख़राब हो जाता है और अगर आप नया ख़रीदना चाहते हैं तो उसको पेयरिंग कैसे किया जाता है और ये रिमोट किस टाइप का आता है, तो आप देख सकते हैं ये Netflix, Prime Video, volume plus minus और एमआई का लोगो के साथ में आता है, जो कि ओरिजिनल रिमोट है। और इसमें आप देख सकते हैं Netflix, Prime Video, volume plus minus, menu, back button और गूगल असिस्टेंस और पावर की, जो कि इतने सारे बटन आते हैं। और ये ब्लूटूथ पेयरिंग रिमोट आता है, जिसको हम पेयरिंग करने के बाद में ही हमारा टीवी के अंदर ये रिमोट काम करता है। तो इसको पेयरिंग कैसे करते हैं, तो इसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो आप देख सकते हैं एक साइड में एम बटन लिखा हुआ है, जो मैं हाथ लगा के बता रहा हूँ आपको, और एक साइड में ओ बटन है। तो इन दोनों बटनों को हम एक साथ में कम से कम 10 सेकंड से 15 सेकंड तक टीवी के सामने दबा के रखेंगे तो ये रिमोट ऑटोमेटिकली टीवी में पेयर हो जाएगा। तो 10 सेकंड के बाद में हमारे को इसमें ओके बटन करना है, तो ये रिमोट हमारा पेयरिंग हो जाएगा और टीवी में आसानी से काम करने लगेगा। तो कैसी लगी आपको वीडियो, तो चैनल को सब्सक्राइब करें,
लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें।